हिंद एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel JEET classes India पर। अर्धवार्षिक परीक्षा 2024-25 class 10th का और विषय कौन सा है? संस्कृत। हम अर्धवार्षिक परीक्षा 2024-25 का जो मॉडल पेपर है तो लेके आ चुके हैं, क्योंकि आपके half yearly examination में ए टू जेड ऐसे ही पेपर देखने को मिलेगा। इसमें जो आपका पूर्णांक रहेगा कितने का रहेगा? पचहत्तर का रहेगा और समय जो रहेगा तो तीन घंटे रहेगा। तो मेरे प्यारे छात्रों, वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। यदि आपको अर्धवार्षिक के पेपर में पचहत्तर में पचहत्तर अंक पाना है तो आपको वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। इसमें जो आपका पूर्णांक पचहत्तर का रहेगा, अब समय तीन घंटा रहेगा। तो बिना समय गंवाए चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें दिया है निर्देश, तो सबसे पहले आपको फटाफट अपना निर्देश पढ़ लेना है। निर्देश पढ़ने के तत्पर कौन सा प्रश्न कितने अंक का है, कितने शब्द सीमा में आपको अपने पेपर कॉपी में लिखना है, तो आप फटाफट निर्देश पढ़ लीजिएगा। इसके बाद हम चलते हैं प्रश्न की ओर। हमारा पहला प्रश्न क्या कहता है कि सही विकल्प चुनकर लिखिए। तो मेरे प्यारे छात्रों, इसमें कहता है कि सही विकल्प चुनकर आपको क्या करना है, लिखना है। तो ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है? ये जो अभिक्रिया दी गई है, दिया, दिया है, ऊपर दिया है, यानी F E two O three plus two A L, ये अभिक्रिया दिया है। ये इसमें पूछ रहा है कि ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की अभिक्रिया है? संयोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया। तो हमारे इसका जो राइट आंसर है तो पहले का विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा, right answer in option D. अगला है निम्नलिखित में से कौन सी अधातु द्रव है? यानी आपको क्या बताना है, अधातु द्रव, क्लोरीन, फास्फोरस, आयोडीन, ब्रोमीन। तो अधातु क्या है? ब्रोमीन है। क्या है? ब्रोमीन हमारा अधातु है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देख लीजिए, अगला कहता है कि दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं। दो तंत्रिका के मध्य खाली स्थान को कहते हैं सिनेप्स, द्रुमिका, एक्सान, आवेग। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी सिनेप्स कहते हैं। अगला है बीजाणु द्वारा प्रजनन किया जाता है, राइजो, राइजोपस द्वारा, हाइड्रा द्वारा, फ्लेन-, फ्लेनरिया द्वारा, उपरोक्त सभी। हमारा जो इसका राइट आंसर है तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी राइजोपस द्वारा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हमारा प्रश्न क्रमांक पाँच के में क्या है कि मनुष्य में लिंग निर्धारण होता है गुणसूत्रों आर ए एन द्वारा, माइक्रोकाइनिया द्वारा या केंद्रक द्वारा। तो मेरे प्यारे छात्रों, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी गुणसूत्रों द्वारा। अगला है किसी बिंब का अवतल दर्पण बना प्रतिबिंब आभासी सीधा व बिंब से बड़ा पाया गया है, पाया गया वस्तु की स्थिति कहाँ होनी चाहिए? मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र पर, वक्रता केंद्र पर, वक्रता केंद्र से परे, दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच। तो हमारा इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच हमारा ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला है दीर्घ दृष्टि दोष करने में उपयोग किया जाने वाला लेंस है उत्तल लेंस, अवतल लेंस, तो इसका हमारा साधारण लेंस, बेलनाकार लेंस, इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा उत्तल लेंस, यानी वापस ऑप्शन ए हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है प्रतिरोध का मात्रक है, आपको बताना प्रतिरोध का मात्रक क्या है, एम्पियर, बाट, ओम, वोल्ट। तो प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? तो प्रतिरोध का मात्रक हमारा ऑप्शन सी यानी ओम होता है, राइट आंसर। अगला देख लीजिए प्रश्न क्रमांक दो क्या कहता है, सही जोड़ी बनाइए। निम्नलिखित की सही जोड़ी आपको बनाना है, तो फटाफट चलिए हम मिलान कर देते हैं। तो मेरे प्यारे छात्रों आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। हमारा पहला है सभी धातुएं, क्या है? सभी धातुएं हमारी क्या होती है? तो हमारी सभी धातुएं विद्युत चालक होती है। क्या होती है? विद्युत चालक होती है, यानी ऑप्शन डी हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है वृक्क की इकाई, इसमें क्या बोला है कि वृक्क की इकाई हमारा क्या है? तो ये हमारा हो जाएगा ऑप्शन जी हो जाएगा राइट आंसर, नेफ्रॉन। अगला है परिधि तंत्रिका तंत्र, परिधीय तंत्रिका तंत्र, इसका राइट आंसर हो जाएगा यानी ऑप्शन एफ यानी कपाल तंत्रिका तथा मेरुरज्जु हो जाएगा। अगला है पर, पर परागण, पर परागण, तो हमारा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा मेरे प्यारे छात्रों क्या हो जाएगा? इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा कीट द्वारा, ऑप्शन ए हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा कीट द्वारा। अगला है डीएनए, डीएनए तो हमारा डीएनए राइट आंसर हो जाएगा अनुवांशिक पदार्थ। अगला है उत्तल लेंस, उत्तल लेंस में क्या होता है? उत्तल लेंस में होता है हमारा कि बीच, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, यानी बीच में मोटा तथा किनारे पर पतला होता है। इसके बाद प्राकृतिक स्पेक्ट्रम, प्राकृतिक स्पेक्ट्रम हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी राइट आंसर यानी इंद्रधनुष हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय प्रेरण क्या हो जाएगा हमारा? विद्युत चुंबकीय प्रेरण हो जाएगा हमारा फैराडे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो मेरे प्यारे छात्रों आपको समझ में आ गया होगा, तो आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे चलते हैं, हमारा अगला प्रश्न क्रमांक तीन का क्या कहता है कि रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, यानी आपको रिक्त स्थान की क्या करना है, पूर्ति करना है। तो पहला हमारा क्या है, वही अभिक्रिया जिनमें उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा की उत्पत्ति होती है। उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा की भी क्या होती है, उत्पत्ति होती है, उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। इसमें यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। अगला, अगला, अलग, अगला है कि अधात्विक ऑक्साइड प्रायः अम्लीय होती है। क्या होती है? अम्लीय होती है। तो हमारा ये इसका राइट आंसर अम्ल। अगला है मनुष्य में जनन होता है। मनुष्य में कौन सा जनन होता है? तो मनुष्य में लैंगिक जनन होता है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला वाहनों के, वाहनों के पीछे के दृश्य को देखने के लिए दर्पण का आवर्धन एक से, एक से क्या होता है? बोल्ट होता है। क्या होता है? इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा बोल्ट हो जाएगा। विद्युत विभव का एसआई मात्रक, विद्युत विभव का जो हमारा एसआई मात्रक क्या होता है? एसआई मात्रक विद्युत विभव का एसआई। तो मेरे प्यारे छात्रों विद्युत विभव का एसआई मात्रक वोल्ट हो जाएगा। और ये जो तो प्रश्न क्रमांक चार में है, यानी वाहनों के पीछे दृश्य को देखने के लिए दर्पण का आवर्धन एक से क्या होता है, इसमें कम हो जाएगा। ये हमारा राइट आंसर होगा। क्या होगा इसमें? हमारा कम हो जाएगा और इसमें क्या होगा, इसमें बोल्ट होगा, इसका बोल्ट हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, इसके बाद हमारा प्रश्न क्रमांक इसके बाद अगला है कि चुंबकीय क्षेत्र क्या है? चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती। इस पर यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रतिच्छेद नहीं करती हैं। अगला है एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर के लिए ऊर्जा का स्थानांतरण दस प्रतिशत होता है। यहाँ पर राइट आंसर का हमारा क्या हो जाएगा? दस प्रतिशत होता है, यानी दस प्रतिशत इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रश्न क्रमांक चार हमारा क्या कहता है कि एक शब्द या वाक्य में उत्तर दीजिए। आपको क्या करना है? एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर देना है। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि अम्ल एवं क्षार की अपक्रिया से बनने वाले उत्पाद के नाम लिखो। तो लवण एवं जल, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है किस धातु को छोड़कर अन्य सभी धातुएं कमरे के तापमान पर ठोस अवस्था में पाई जाती है? तो पारा, इसका राइट हमारा आंसर क्या हो जाएगा? पारा हो जाएगा। अगला है वसा के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम उत्तरदायी होता है? तो वसा के पाचन के लिए लाइपेज हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है मेरे प्यारे छात्रों, अगला है, अगला हमारा क्या कहता है कि किस हार्मोन्स की कमी से मधुमेह रोग होता है? किस हार्मोन्स की कमी से मधुमेह, तो हमारा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इंसुलिन। क्या हो जाएगा? इंसुलिन। अगला है किस, अगला है कि पराग कोश से पराग कणों का वक्री वक्रिकाग्र तक पहुंचने की घटना क्या कहलाती है? तो परागण कहलाती है। क्या कहलाती है मेरे प्यारे छात्रों? इसका राइट आंसर हो जाएगा परागण कहलाती है। अगला है दर्पण सूत्र लिखिए। आपको इसमें क्या करना है? दर्पण सूत्र लिखना है। तो दर्पण सूत्र क्या हो जाएगा मेरे प्यारे छात्रों? तो दर्पण सूत्र हमारा हो जाएगा वन अपान आर बराबर one upon U plus one upon V, ये हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कि विभवांतर विद्युत धारा एवं प्रतिरोध में संबंध। तो विभवांतर और विद्युत धारा प्रतिरोध में संबंध लिखना है। तो भी, तो इसका हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? भी यानी विभवांतर, इसके बाद आई यानी विद्युत धारा और आर यानी प्रतिरोध। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा है प्रश्न क्रमांक पाँच क्या कहता है कि संयोजन अभिक्रिया उदाहरण सहित समझाइए। आपको इसमें क्या करना है? संयोजन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाना है। तो मेरे प्यारे छात्रों घबराने की जरूरत नहीं है, इसका आंसर हम आपको वीडियो के आगे आपको दिखाते हैं। अगला है इसका अब अथवा में क्या है, अपघटन या वियोजन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण दीजिए। प्रश्न क्रमांक छः में है भर्जन किसे कहते हैं, अथवा इसका क्या है निस्थापन किसे कहते हैं। आपको निस्ता निस्तापन किसे कहते हैं आपको इसमें यह बताना है। प्रश्न क्रमांक सात देख लीजिए, समावयवता से आप क्या समझते हैं, उदाहरण दीजिए। इसका अथवा संरचनात्मक समावयवता किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ में क्या है, स्वपोषी पोषण एवं विषमोषी विष विषमपोषी पोषण की परिभाषा दीजिए। यानी स्वपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण की आपको क्या करना है, परिभाषा देना है। इसका अथवा है स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियां कौन सी है तथा इनके उत्पाद क्या हैं। अगला है लैंगिक जनन किसे कहते हैं, आपको क्या बताना है कि लैंगिक जनन किसे कहते हैं। इसके अथवा में है अलैंगिक जनन किसे कहते हैं। तो मेरे प्यारे छात्रों इन प्रश्नों का जो स्क्रीनशॉट है फटाफट आप ले लीजिए।
दस में है मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मास्टर के पौधे का चयन क्यों किया, कोई दो कारण लिखना है आपको। इसके अथवा में मेंडल का स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, अपव्यूहन का आपको क्या करना है, नियम लिखना है। तो मेरे प्यारे छात्रों इनका हम फटाफट चलिए आप आंसर देख लेते हैं। फटाफट क्या करते हैं, आंसर देख लेते हैं। तो हमारा जो प्रश्न क्रमांक, प्रश्न क्रमांक पाँच का जो हमारा राइट आंसर है तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये संयोजन अभिक्रिया। क्या संयोजन अभिक्रिया, वह अभिक्रिया, वह अभिक्रिया संयोजन अभिक्रिया, वह अभिक्रिया, वह रासायनिक अभिक्रिया जिस जिनमें दो या दो से अधिक पदार्थ या, या तत्व या यौगिक कह सकते हैं संयोग करके एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं, ऐसी अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके अथवे का जो हमारा राइट आंसर है तो अपघटन या वियोजन अभिक्रिया, वह रासायनिक अभिक्रिया जिनमें एक अभिकारक टूटकर दो या दो से अधिक छोटे उत्पादों में विखंडित हो जाते हैं तो अपघटन या वियोजन अभिक्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? ये इस हमारा इसका उदाहरण हो गया, यानी सी ए सी ओ टू, तो C A O plus C O two, ये हमारा इसका एग्जाम्पल हो गया। अगला है प्रश्न क्रमांक छः का राइट आंसर देख लीजिए, भर्जन एन सल्फाइड अयस्क को वायु की उपस्थिति में अधिक ताप पर गर्म करने पर यह ऑक्साइड परिवर्तन हो जाता है, इस अभिक्रिया को क्या कहते हैं, भंजन कहते हैं। प्रश्न क्रमांक छः का जो अथवा था उसका हमारा राइट आंसर आप देख लीजिए, ये हो गया। और प्रश्न क्रमांक सात का जो राइट आंसर, जब एक ही अणुसूत्र द्वारा दो या दो से अधिक कार्बनिक यौगिक प्रदर्शित किए जाते हैं तो वे कार्बनिक यौगिक समअवयवी यौगिक होते हैं तथा उनका यह गुण समावयवता कहलाता है। क्या कहलाता है? समावयवता। एग्जाम्पल आप देख लीजिए फटाफट और स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसका दूसरे प्रश्न क्रमांक सात का जो अथवे का है संरचनात्मक समावयवता, यानी जब किसी कार्बनिक यौगिक का अणुसूत्र एक होते हैं होती हुए उसकी संरचना विभिन्न रूपों में होती है तो इस प्रकार की समावयवता संरचनात्मक समावयवता कहलाती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न क्रमांक आठ का स्वपोषी पोषण, स्वपोषी पोषण में जीव बाहर से का, कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल ग्रहण करके क्लोरोफिल एवं क्लोरोफिल एवं सौर प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाते हैं। और विषमपोषी पोषण आप देख लीजिए फटाफट। स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक परिस्थितियां जो थी अथवा में है तो कार्बन डाइऑक्साइड की उपलब्धता, जल की उपलब्धता, सौर ऊर्जा की उपलब्धता तथा क्लोरोफिल की उपलब्धता, हमारा इसका राइट आंसर हो गया। प्रश्न क्रमांक नौ का जो लैंगिक जनन, नर जनन कोशिका एवं मादा जनन कोशिका के संयोग से होने वाले जनन को क्या कहते हैं, लैंगिक जनन कहते हैं। उसके अथवा में है अलैंगिक जनन, यानी जीवों में जनन की वह प्रक्रिया जिसमें युग युग्मकों का निर्माण नहीं होता बल्कि जनन जैव के अलैंगिक भागों के द्वारा अलैंगिक जनन का निर्माण होता है, जैसे विखंडन, मुकुलन, है ना, और पुनरुद्भवन आदि। इसका राइट आंसर हो गया। प्रश्न क्रमांक दस देख लीजिए, मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए मटर के पौधे का चयन इसलिए किया क्योंकि पहला है मटर का पौधा उभयलिंगी एवं स्वप स्वपरागित, दूसरे आप आसानी से उगने वाला वार्षिक पौधा है जिसका जीवन काल बहुत कम है। दूसरा है, इनमें आसानी से कृत्रिम परागण किया जा सकता है। तो मेरे प्यारे छात्रों, इसके प्रश्न क्रमांक दस का जो अथवे का राइट आंसर है, यानी मेंडल का स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम जो था, तो आप फटाफट देख लीजिए। यानी इस नियम के अनुसार जीवों के लक्षण एक दूसरे को प्रभावित किए बिना स्वतंत्र रूप से युग्मकों या संतान में जाते हैं तथा उन लक्षणों के द्वारा पृथक्करण स्वतंत्र रूप से एक लक्षण की वंशागति दूसरे लक्षण को प्रभावित नहीं करती है। इस तो इसका हमारा राइट आंसर होगा। फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह देख लेते हैं। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में हमारा क्या है, तो मेरे प्यारे छात्रों फटाफट आप स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा। और अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। प्रश्न क्रमांक ग्यारह हमारा क्या कहता है, प्रश्न क्रमांक ग्यारह देख लीजिए, यानी कोई ये प्रश्न क्रमांक ग्यारह हमारा हो गया। तो फटाफट आपको इसमें क्या करना है, फोकस दूरी ज्ञात करना है। क्या करना है, फोकस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना है। तो फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके अथवा का देख लीजिए, उस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए जिसकी क्षमता जीरो पॉइंट जीरो है ना, ये है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक बारह देख लीजिए, अपवर्तनांक किसे कहते हैं, उसके अथवा में निरपेक्ष अपवर्तनांक से आप क्या समझते हैं। प्रश्न क्रमांक तेरह देख लीजिए, घरेलू विद्युत परिपथ में पार्श्व उपकरणों का संयोजन क्यों किया जाता है, अथवा में है फ्यूज वायर किस प्रकार विद्युत उपकरणों को नष्ट होने से बचाता है। प्रश्न क्रमांक चौदह देख लीजिए, यानी चुंबकीय क्षेत्र के पास लाने पर दिक् सूचक की हुई सुई विक्षेपित क्यों हो जाती है, उसके अथवा में दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, क्यों नहीं करती, क्यों नहीं करती है। प्रश्न क्रमांक पंद्रह देख लीजिए, दृष्टि धारा के तीन स्रोतों के नाम लिखिए, उसका अथवा भी देख लीजिए आप। प्रश्न क्रमांक सोलह में है ओजोन परत क्या है, यह किस प्रकार अपक्षयित हो जाता है, अपक्षयित हो रही है, अथवा में अम्ल वर्षा किसे कहते हैं। प्रश्न क्रमांक सत्रह देख लीजिए, ऑक्सीजन के योग व ह्रास के अपराध आधार पर निम्नलिखित पदों की व्याख्या कीजिए तथा प्रत्येक के उदाहरण दीजिए, उपचयन और अपचयन। अथवा में है निम्नलिखित पदों का वर्णन कीजिए तथा प्रत्येक का एक एक उदाहरण दीजिए, संरक्षण और विकृत विकृत गंधी गंधिता। प्रश्न क्रमांक अठारह देख लीजिए, तंत्रिका कोशिका का नामांकित आपको इसमें चित्र बनाना है, जो कि आपके वार्षिक पेपर की दृष्टि से बहुत ही मोस्ट यानी इंपॉर्टेंट है। मनुष्य के मस्तिष्क का नामांकित चित्र बनाइए, उसके अथवा है। प्रश्न क्रमांक उन्नीस से क्या कहते हैं, मानव नेत्र का नामांकित चित्र बनाइए और अथवा में है क्या होता है जब सूर्य प्रकाश किरण प्रिज्म से गुजरती है, चित्र द्वारा समझाइए। तो ये वार्षिक पेपर की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। प्रश्न क्रमांक बीस देख लीजिए, निम्न पदार्थों की लिटमस पत्र पर क्या क्रिया होती है, आपको ये बताना है। प्रश्न क्रमांक इक्कीस देख लीजिए, प्रथम चार हाइड्रोकार्बन के नाम, सूत्र एवं संरचना आपको इसमें लिखना है। इसके बाद प्रश्न क्रमांक बाईस देख लीजिए, जाइलम एवं फ्लोएम में चार अंतर आपको लिखना है, इसका अथवा है रक्त एवं ला, लासिका में चार अंतर लिखिए। तो मेरे प्यारे छात्रों चलिए फटाफट इनका मैं आपको आंसर प्रोवाइड करा देता हूँ। क्या करा देता हूँ, आंसर प्रोवाइड करा देता हूँ। प्रश्न क्रमांक ग्यारह का हमारा जो राइट आंसर है तो फटाफट आप देख लीजिए और स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्रश्न क्रमांक ग्यारह का राइट आंसर हमारा हो गया।
लेंस की फोकस दूरी। तो फटाफट हमारा ये राइट आंसर हो गया। उसके अथवा का जो है ये हमारा राइट राइट आंसर हो गया। फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद प्रश्न क्रमांक बारह क्या कहता है कि अपवर्तनांक एक माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक पहले माध्यम से प्रकाश की चाल एवं दूसरे माध्यम के प्रकाश की चाल के अनुपात की क्या होता है, बराबर होता है। अपवर्तनांक को अनुपात को अपवर्तनांक कहते हैं। इसको इसे संकेत में से आप क्या करते हैं, निरूपित करते हैं। तो आप फटाफट देख लीजिए और स्क्रीनशॉट ले लीजिए। निरपेक्ष अपवर्तनांक, निरपेक्ष अपवर्तनांक यानी जब किसी माध्यम का अपवर्तनांक निर्वात के सापेक्ष ज्ञात किया जाता है तब इसे निरपेक्ष अपवर्तनांक कहते हैं। इसे एनएम से प्रदर्शित करते हैं। ये हमारा राइट आंसर हो गया। इसके बाद प्रश्न क्रमांक तेरह का यानी घरेलू विद्युत परिपथ में विद्युत उपकरणों का संयोजन पार्श्व क्रम में इसलिए किया जाता है क्योंकि उन सभी उपकरणों को समान विभवांतर उपलब्ध हो सके। इसका राइट आंसर हो गया। अथवा देख लीजिए, जब किसी विद्युत परिपथ के में किसी निर्दिष्ट मान से अधिक मान की विद्युत धारा प्रभावित होती है तो फ्यूज वायर में उष्मा उत्पन्न होने के कारण उसका ताप बढ़ जाता है। प्रश्न क्रमांक चौदह का राइट आंसर आप देख लीजिए मेरे प्यारे छात्रों। इसके बाद उसके अथवा का राइट आंसर देख लीजिए। प्रश्न क्रमांक पंद्रह का जो राइट आंसर है दिक दिष्ट धारा के स्रोत, आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अथवा प्रश्न क्रमांक सोलह का राइट आंसर हमारे ओजोन परत, हमारे वायुमंडल में समुद्र सतह से बत्तीस से अस्सी किलोमीटर तक ओजोन की एक मोटाई पर, मोटी परत पाई जाती है जिसे ओजोन परत कहते हैं। ओजोन परत क्लोरोफ्लोरोकार्बन जैसे प्रदूषकों की उपस्थिति के कारण अपक्षयित हो रही है। उसके अम्ल वर्षा यानी वायुमंडल में जब अम्लीय वर्षा जैसे C O two, S O two, S O three में नाइट्रोजन एवं ऑक्साइड एकत्रित हो जाते हैं तो अम्ल वर्षा में घुसकर अम्ल बनकर बरसते हैं जिसे अम्ल वर्षा कहते हैं। ये हमारा राइट आंसर हो गया। अपचयन, उपचयन, उपचयन अभिक्रिया किसे कहते हैं आपको इसमें यह बताना है। तो जब किसी पदार्थ में से ऑक्सीजन का संयोग होता है तो उस पदार्थ का अप-, उच-, उपचयन होता है, अर्थात किसी पदार्थ एवं ऑक्सीजन के योग की अभिक्रिया उपचयन कहलाती है। हमारा इसका जो एग्जाम्पल है तो आप फटाफट देख लीजिए। अपचयन अभिक्रिया यानी जब किसी पदार्थ से ऑक्सीजन का ह्रास होता है तब उस पदार्थ का अपचयन होता है और यह ऑक्सीजन ह्रास की अभिक्रिया अपचयन अभिक्रिया कहलाती है। इसके बाद उसका अथवा का देख लीजिए मेरे प्यारे छात्रों फटाफट। प्रश्न क्रमांक अठारह तंत्रिका तंत्र का नामांकित चित्र, ये आपके वार्षिक पेपर की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। उसके अथवा का है मनुष्य के मास्तिक का, मस्तिष्क का नामांकित चित्र बनाना है आपको। इसके बाद प्रश्न क्रमांक उन्नीस का राइट आंसर यानी मानव नेत्र का नामांकित चित्र बनाना है आपको। अथवा में है जब श्वेत प्रकाश की किरण प्रिज्म से गुजरती है तो वर्ण क्रम प्राप्त होता है, ये हमारा राइट आंसर हो गया। तो फटाफट डायग्राम सहित आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला है प्रश्न क्रमांक बीस का हमारा जो राइट आंसर था दिए गए पदार्थों पर लिटमस पत्र की, तो आप फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके अथवा का राइट आंसर है प्रबल अम्ल यानी विलयन में अधिक संख्या में यानी हाइड्रोजन प्लस आयन उत्पन्न करने वाले अम्ल प्रबल अम्ल कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? प्रबल अम्ल कहलाते हैं। दुर्बल अम्ल यानी विलयन में कम संख्या में यानी कम संख्या में है ना आयन उत्पन्न करने वाले दुर्बल अम्ल कहलाते हैं।
प्रबल अम्ल H C L, H N O three, H two S O four. दुर्बल अम्ल में है साइट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, फार्मिक अम्ल। प्रश्न क्रमांक इक्कीस में प्रथम चार हाइड्रोकार्बन के नाम सूत्र आपको लिखना था। चार चार हाइड्रोकार्बन के नाम और सूत्र संरचना सहित आपको लिखना था। तो ये फटाफट हो गया मेरे प्यारे छात्रों, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। मेथेन, एथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन, ये हमारा इसका राइट आंसर हो गया। प्रश्न उसके अथवा में था हाइड्रोजनीकरण अपक्रिया, यानी आपको बताना था कि हाइड्रोजनीकरण अपक्रिया असंतृप्त हाइड्रोकार्बन निकल निकल उत्प्रेरक की उपस्थित उस उपस्थिति में हाइड्रोजन से संयुक्त होकर संतृप्त हाइड्रोकार्बन देते हैं। यह अपक्रिया हाइड्रोजनीकरण कहलाती है। क्या कहलाती है? हाइड्रोजनीकरण। एग्जाम्पल आप फटाफट देख लीजिए। ऑक्सीकरण अपक्रिया यानी एथेनॉल क्षारीय के एम एन ओ फोर की उपस्थिति में गर्म करने पर ऑक्सीजन से अपक्रिया करके एथेनोइक अम्ल में ऑक्सीकृत हो जाती है। अपक्रिया ऑक्सीकरण अपक्रिया कहलाती है। आप एग्जाम्पल फटाफट देख लीजिए मेरे प्यारे छात्रों और स्क्रीनशॉट ले लीजिए। प्रतिस्थापन अपक्रिया सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हाइड्रोकार्बन क्लोरीन से अपक्रिया तथा करते तथा हाइड्रोजन के परमाणु को विस्थापित करके स्वयं उसके स्थान को ग्रहण कर लेते हैं। यह अपक्रिया प्रतिस्थापन अपक्रिया कहलाती है। इसका हमारा जो एग्जाम्पल है फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिए। साबुनीकरण अपक्रिया एस्टर एस्टर सोडियम हाइड्रोक्साइड से अपक्रिया करके सोडियम के कार्बन लवण बनाती हैं। यह अपक्रिया साबुनीकरण अपक्रिया कहलाती है। जाइलम एवं फ्लोएम में अंतर प्रश्न क्रमांक बाईस का राइट आंसर जाइलम। जाइलम जड़ों द्वारा अवशोषित जल एवं खनिजों के पत्तियों तथा तक परिवहन करते हैं। फ्लोएम फ्लोएम पत्तियों द्वारा निर्मित खाद्य पदार्थों को वृक्ष के विभिन्न भागों तक क्या करते हैं? परिवहन करते हैं। अगला दूसरा है जाइलम मृत ऊतक होते हैं, फ्लोएम जीवित ऊतक होते हैं। जाइलम में इनमें संवहन नलिकाएं होती हैं और फ्लोएम में इनमें चलनी नलिकाएं होती है। जाइलम इनकी भित्ति बहुत मोटी होती है, फ्लोएम इनकी भित्ति कम मोटी होती है। अत ये राइट आंसर हो गया। उसके अथवा रक्त और लसिका। रक्त लाल रंग की संयोजी तरल ऊतक होता है, लासिका रंगहीन संयोजी तरल ऊतक होता है। रक्त यानी अधिक प्रोटीन पाए जाते हैं, लासिका में कम प्रोटीन पाए जाते हैं। रक्त लाल रक्त कणिकाएं होती है, इसमें लाल रक्त कणिकाएं नहीं होती है। इनमें रक्त में इनमें उत्सर्जी पदार्थ कम मात्रा में पाए जाते हैं और लसिका में उत्सर्जी पदार्थ अधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो मेरे प्यारे छात्रों फटाफट आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आशा करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो समझ में आ गया होगा ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक करके जाना और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।